है आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में आज लेकर आई हूँ मसाला अर्वी की रेसिपी तो इसके लिए अर्वी को मैंने दो सीटी लगा के उबाल लिया है और उसके बाद छील लिया है इसे आप दो तरीके से कटिंग कर सकते हैं या तो गोल पीस में कर लीजेगा या लंबाई में भी इसे कट कर सकते हैं तो फिलाल या सारी में गोलाई में ही cutting करूंगी तो इसे side में रख देते हैं कढ़ाई में लेना है, थोड़ा सरसो का तेल बहुत जादा नहीं लेना है इसमें थोड़ी सी में जवाइन ली है और बहुत थोड़ी सी हिंग ली है दो पिसे हुए टमाटर को यहाँ आड़ कर देते हैं और जब टमाटर थोड़ा हमारा भुन जाए तो इसमें हमें थोड़े बेसिक से मसाले आड़ करने हैं जैसे हल्दी पॉडर, लाल मिर्च पॉडर, धनिया पॉडर दो से तीन मैंने हरी मिर्चों को इस तरीके से काटा है बहुत छोटे साइच की हैं तो मैंने साबुत भी ली हैं तीन मिर्चे और बहुत थोड़ा सा मैंने यहाँ अधरक लिया है करीब आधा इंच का अधरक को मैंने छोटे छोटे पीस में डिवाइड कर लिया है जब ये सारे मसाले अच्छे से भून जाएं तो तीन से चार चम्मच मैंने यहां ताजा दही लिया है और इसे भी इसमें डालके मिक्स कर लेते हैं जैसे जैसे आप भूनेंगे तो ये मसाला ओयल छोडने लगेगा हमें जब तक भूनना है आप देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया से ये मसाला हमारा तयार होता जा रहा है और बिना प्याज लहसुन के ये अर्वी बहुत ही स्वादिश्ट बनती है तो आप देख सकते हैं ओयल हमारा अलग हो गया है मसाला अच्छे से भून चुका है तो इसी स्टेच पे हमने डेढ़ गलास पानी लेना है तो एक गलास में डाल चुकी हूँ आप ये देख लीजेगा आपको अर्वी की ग्रेवी कितनी रखनी है बहुत घाड़ी रखनी है तो एक गलास डाल येगा फोड़ा जादा तरी वाली रखनी है तो डेड़ गिलास लीजिएगा मैंने यहां 500 ग्राम अर्वी ली है तो डेड़ गिलास पानी एड़ करूँगी और स्वाधन उसार नमक एड़ किया है इसे मिक्स कर लेते हैं और आप आगे देखेगा बिना प्याज लहसुन के यह कितनी फर्स क्लास बनने वाली है तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम 6-7 मिंट इसे बिल्कुल लोटू मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे तो यहाँ 6-7 मिंट हो चुके हैं और सबजी को हम चला लेते हैं आप देख सकते हो बिल्कुल ग्रेवी हमारी बहुत ज़्यादा गाड़ी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है तो इसमें एड़ करूंगी गरम मसाला बारी कटा हुआ यहाँ धनिया एड़ करेंगे गैस को आफ कर देते हैं इस टाइम तो इस तरीके से बहुत ही कम मसाले में और बहुत ही कम ऑईल में आप फसक्रा सबजी बना के तयार कर सकते हैं इससे फुलकों के साथ पराटों के साथ जैसे मर्जी वैसे सर्फ कीजिए खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट है कैजूल सबजी है इसलिए इसमें बहुत ही कम ऑईल और मसालों का यूज किया गया है तो रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक शेर ज़रू कीजिएगा अकल सुभा फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू